स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे I T channel network shield में। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं ट्वेंटी question पर जो कि रिलेटेड है पालो अल्टो फायरवॉल। ये question आपके वो question रहेंगे जो मोस्टली interview के दौरान पूछे जाते हैं। question आपके लिए बहुत इजी भी होंगे और कुछ हार्ड भी रहेंगे, बट मोस्टली ये जो question मैं यहाँ पर पुटअप कर रहा हूँ फोकस्ड है interview लेवल पर, जहाँ पर कि उन चीज़ों पे हम डिस्कस करेंगे, उन चीज़ों पे हम question करेंगे यहाँ पे जो कि मोस्टली interview के दौरान पूछे जाते हैं। आपको वीडियो को पॉज करना है एंड आपको आंसर देना है। आंसर देने के बाद फाइनल आपका क्या रिजल्ट निकलता है वो आप कमेंट बॉक्स में शेयर करना चाहें तो शेयर कर सकते हैं। एक ज़रूरी बात दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको लगता है कि इस वीडियो में जितने भी question मैंने पुटअप किए हैं उनकी आपको पीडीएफ फाइल चाहिए, उसके लिए आपको इंस्टाग्राम पे मेरे को फॉलो करना पड़ेगा, मैसेज करना पड़ेगा with your mail address and then मैं आपको रिप्लाई बैक दे दूंगा। क्योंकि यूट्यूब में अगर आप कमेंट करेंगे mail address so may be वो पब्लिकली विजिबल रहेगा और उससे हम ये कह सकते हैं कि आपका मेल एड्रेस कहीं ना कहीं किसी अकाउंट से जुड़ा हो तो ये वल्नरेबल हो सकता है। और वैसे भी हम नेटवर्क सिक्योरिटी इंजीनियर है तो इन चीज़ों का ख्याल हमें रखना पड़ेगा। तो पहला question आप लोगों के सामने में है जो कि है what is the primary function of a Palo Alto firewall. बहुत इजी question है, पालो अल्टो फायरवॉल का प्राइमरी फंक्शन क्या होता है, आंसर आप दीजिए। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी, और क्योंकि जो पालो अल्टो फायरवॉल है मोस्टली फोकस्ड है सिक्योरिटी में, जैसे कि आपका एंटी मालवेयर हो गया, एंटी स्पाईवेयर हो गया, यू आर एल फिल्टरिंग हो गया, इस, इस टाइप की चीज़ों पे मोस्टली फोकस रहता है थ्रेट को हैंडल करने के लिए, उसको प्रिवेंट करने के लिए। सेकंड question है दोस्तों आपके लिए कि कौन सा लेयर है ओ एस आई मॉडल में जो कि एप्लीकेशन लेवल ट्रैफिक को फिल्टर करता है पालो अल्टो फायरवॉल पे। तो आप सभी को पता है ओ एस आई मॉडल के बारे में, लेयर वन पे फिजिकल लेयर होता है, then last layer जो होते हैं सेवन्थ लेयर वो होता है एप्लीकेशन लेयर। तो सेव, लेयर सेवन यहाँ पे आपका राइट आंसर है, जहाँ पर कि आपका पालो अल्टो का ऐप आईडी वर्क करता है। ऐप आईडी का मतलब ये है, अगर आप डायग्राम में फोकस करें तो पहले वाले जो डायग्राम है, फर्स्ट वाला जिसमें ट्रेडिशनल फायरवॉल लिखा हुआ है, उसमें आप देखें तो डी एन एस और बिट टोरेंट का ट्रैफिक आया, उसने जस्ट पोर्ट नंबर देखा और उसको ट्रैफिक को अलाउ कर दिया। उसने ये नहीं देखा कि जो पोर्ट नंबर तिरेपन पे ट्रैफिक आ रहा है वो बिट टोरेंट का है, डी एन एस का है या किस एप्लीकेशन का है। वहीं पालो अल्टो फायरवॉल ने पोर्ट नंबर तिरेपन तो देखा, साथ में ये भी देखा कि भाई एक्चुअल ये डी एन एस का ट्रैफिक है या बिट टोरेंट का है, और उसने देखा कि जो डी एन एस का ट्रैफिक है वो जेन्युइन ट्रैफिक है, उसको तो अलाउ कर दिया, बिट टोरेंट में मैलवेयर आपका स्पाईवेयर होते हैं तो इसलिए उसने ब्लॉक कर दिया। ये ब्यूटी है आपके पालो अल्टो फायरवॉल की।
थर्ड नंबर पे आते हैं, question है आपके लिए what is app I D in Palo Alto firewall. Just पिछले question पर हमने डिस्कस किया था ऐप आईडी क्या होता है। तो राइट आंसर है यहाँ पे आपका option A, identifies and control application regardless of port, कि पोर्ट नंबर के बिहाफ पे आपका एप्लीकेशन के बारे में भी पता करना, that's the beauty of app I D. Diagram पे देखें, वीडियो को पॉज करें, बहुत चीजें क्लियर होंगी आपकी, ठीक है। फोर्थ नंबर question है दोस्तों आप लोगों के लिए, जो कि ये कहता है कि पालो अल्टो का वो कौन सा फीचर है यूजर एक्सेस के लिए जिसमें कि हम कुछ वेबसाइट को ब्लॉक और अलाउ करते हैं, यानी हम एक्सेस देते हैं certain website based on their category. For example के लिए गैम्बलिंग की वेबसाइट हो गया या इस टाइप की वेबसाइट को हम जनरली ब्लॉक करते हैं अपने कंपनी एनवायरनमेंट में, तो वो किसकी हेल्प से करते हैं। तो राइट आंसर है आप लोगों के लिए ऑप्शन सी, जो कि है U R L filtering. U R L filtering दोस्तों पालो अल्टो में हम यूज करके हम किसी भी वेबसाइट को यूजर के लिए ब्लॉक एंड अलाउ कर सकते हैं। फिफ्थ नंबर पे हम बात करें, जो question है वो कहता है पालो अल्टो का वो कौन सा मेथड है जो कि विजिबिलिटी प्रोवाइड करता है किसी भी यूजर की एक्टिविटी को by identifying user based on directory service, यानी एक्टिव डायरेक्टरी सर्विस के बेस पे कौन यूजर की एक्टिविटी को कौन सा ऐसा टर्म है पालो अल्टो में जो इन चीज़ों को मेजर करता है। तो राइट आंसर है आपका option D, user I D. User I D की हेल्प से हम दोस्तों हम जो इन्फॉर्मेशन हम लेते हैं वो एक्टिव डायरेक्टरी से लेते हैं जब हमें यूज़र की इन्फॉर्मेशन लेनी होती है। तो यहाँ पे यूज़र आईडी हमारे लिए पालो अल्टो में हेल्पफुल रहता है, जो कि कोऑर्डिनेट करता है आपके एक्टिव डायरेक्टरी यानी शॉर्ट फॉर्म में बोले तो एडी से, और फिर उसकी एक्टिविटी क्या क्या रहती है उनको मॉनिटर करता है। सिक्स question है आप लोगों के लिए कि वाइल्ड फायर का पालो अल्टो फायरवॉल में क्या रोल है। तो राइट आंसर है दोस्तों यहाँ पे वाइल्ड फायर हम जो यूज करते हैं वो है एक cloud based threat analysis service. दोस्तों वाइल्ड फायर जो है वो क्लाउड बेस्ड सॉल्यूशन है, जहाँ पर कि जितने भी नए मालवेयर, थ्रेट या वायरस डिटेक्ट होते हैं उनकी इंफॉर्मेशन रहती है, और वो इंफॉर्मेशन आपके पालो अल्टो फायरवॉल में जो वाइल्ड फायर की सर्विस है वो क्लाउड में इंटरेक्ट करके वो अपडेट अपने आप में लेती है एंड then आपके फायरवॉल में अप्लाई करती है, जिससे कि लेटेस्ट थ्रेट और मालवेयर और वर्नेबिलिटी की इंफॉर्मेशन और पैचेस जो है वो आपके पालो अल्टो फायरवॉल में अप्लाई किए जा सकें और आपको आपके नेटवर्क को प्रोटेक्ट किया जा सके। सेवंथ question आपके लिए कि किस जोन में पालो अल्टो फायरवॉल के इंटरफेस को कॉन्फ़िगर किया जाए ताकि उस पर नेट पॉलिसी अप्लाई हो। तो इसमें राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी, सोर्स और डेस्टिनेशन जोन पे, क्योंकि दोस्तों जो नेट हम अप्लाई करते हैं वो हम यूज़ करते हैं किसी भी आईपी एड्रेस को हाइड करने के लिए। फॉर एग्जांपल अगर आपको इंटरनल नेटवर्क से पब्लिक पे जाना है तो आप private I P address and public I P address के बीच में डायरेक्टली कम्युनिकेट नहीं कर सकते हैं। तो आपके इंटरनल आईपी यानी जो कि प्राइवेट आईपी एड्रेस है उसके बाहर से हम लेप लगाते हैं एक पब्लिक आईपी एड्रेस की, जो कि फिर पब्लिक टू पब्लिक कम्युनिकेट करने में हेल्पफुल रहती है।
तो कहने का तात्पर्य ये है यहाँ पे कि आपके सोर्स और डेस्टिनेशन जोन के बीच में ही नेट पॉलिसी अप्लाई होती है। एट्थ नंबर question है आपके लिए कि वर्चुअल सिस्टम यानी वीसिस पालो अल्टो फायरवॉल में कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो राइटली डिस्क्राइब करता है। तो इन चार ऑप्शन में जो राइट आंसर है वो है option B, they are isolated logical firewalls within a single physical firewall. यानी एक फिजिकल पालो अल्टो फायरवॉल है, उसमें आपने मल्टीपल वर्चुअल फायरवॉल क्रिएट कर दिए हैं, that's called virtual system. इसका फ़ायदा ये रहता है कि फायरवॉल फिजिकली तो एक रहता है, बट वर्चुअल फायरवॉल की वजह से वो अलग अलग फायरवॉल की तरह बिहेव करता है। जस्ट लाइक कि आपने अपने लैपटॉप में वीएमवेयर इंस्टॉल किया और उसमें आपने different different virtual machine create किए। अब ये कितने करते हैं ये डिपेंड करता है आपने फायरवॉल पे कितने वर्चुअल फायरवॉल का लाइसेंस लिया हुआ है एंड वो फायरवॉल कितने वर्चुअल फायरवॉल को क्रिएट करने के लिए कंफर्टेबल है। एंड साथ ही आपको ये मॉनिटर करना होता है कि यार जिस इंटरफेस पे, क्योंकि इंटरफेस तो फिजिकल एक ही रहेगा, उस इंटरफेस की बैंडविड्थ कितनी है और आपकी कंपनी का थ्रूपुट कितना है। तो इस ये सारे पैरामीटर मेजर करने के बाद ये सब डिसीजन लिए जाते हैं। बट बेसिकली हम यहाँ पे बात करें वीसीज की, तो जिसकी इंफॉर्मेशन आपको दे दी है, अगर कुछ डाउट रहेगा आप कमेंट कर सकते हैं। नाइन्थ नंबर question है आपके लिए, पालो अल्टो फायरवॉल का वो कौन सा फीचर है जो कि रियल टाइम आपको अपडेट देता है और हेल्प करता है किसी भी थ्रेट को ब्लॉक करने के लिए, उस थ्रेट से आपके नेटवर्क को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो राइट आंसर आप लोग ऑलरेडी दे चुके हैं क्योंकि मैं इस बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। राइट आंसर है option D, threat intelligence cloud, यानी जिसको हम वाइल्ड फायर भी बोलते हैं। बहुत ज़्यादा मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ इसमें क्योंकि ऑलरेडी कर चुका हूँ। आप वीडियो को पॉज करके ये डायग्राम देख सकते हैं एंड एक्सप्लेनेशन रीड कर सकते हैं। टेंथ नंबर question है आपके लिए, कौन से मोड में as a layer three router की तरह पालो अल्टो फायरवॉल एक्ट करता है। तो राइट आंसर ऑलरेडी आपके ऑप्शन में दिया हुआ है and the right answer is option D, जो कि है लेयर थ्री मोड। यानी ये layer three mode basically routing के लिए ही बना हुआ है। तो आपका फायरवॉल लेयर थ्री मोड में जब होगा तभी वो as a layer three router की तरह काम करेगा, जहां पे कि राउटिंग होती है। जहां पे मैं लेयर थ्री बोल रहा हूं तो ओ एस I model में लेयर थ्री आपका नेटवर्क लेयर होता है दोस्तों। तो ओ एस I model को आप देखिएगा तो और डिटेल में समझ में आएगा अगर आपको नहीं पता। बाकी पालो अल्टो फायरवॉल को हम बेसिकली चार टाइप से डिप्लॉय करते हैं, जो कि इन्फॉर्मेशन आप डायग्राम में देख सकते हैं। टैप मोड होता है, वर्चुअल वायर मोड होता है, लेयर टू मोड होता है, लेयर थ्री होता है। लेयर टू मोड में आपका जो फायरवॉल है वो एज ए स्विच की तरह काम करता है, जहाँ पे राउटिंग का कोई भी रोल नहीं रहेगा, ठीक है। बाकी टैप एंड वर्चुअल वायर के बारे में फिर डिस्कस करेंगे आराम से। अलेवेंथ question है, which of the following is not a type of Palo Alto deployment. कौन सा ऑप्शन इनमें पालो अल्टो टाइप डिप्लॉयमेंट का नहीं है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी, यानी ब्रिज मोड।
ब्रिज मोड में आपका पालो अल्टो फायरवॉल डिप्लॉय नहीं होता है। ट्वेल्थ नंबर question है आपके लिए कि what is the default action taken by Palo Alto firewall for unknown application. क्या एक्शन टेक किया जाता है पालो अल्टो फायरवॉल के द्वारा जबकि कोई अननोन एप्लीकेशन आता है। जैसा मैंने पहले डिस्कस किया था कि पालो अल्टो फायरवॉल में ऐप आईडी होता है जिसमें कि वो एप्लीकेशन के बेसिस पर ट्रैफिक को अलाउ करता है, ना कि पोर्ट के बेसिस पर ओनली। तो यहाँ पर राइट आंसर है option C, forward to wildfire. यानी कि अगर आपके पालो अल्टो फायरवॉल पे कोई ऐसा एप्लीकेशन डिटेक्ट होता है जिसकी इंफॉर्मेशन पालो अल्टो फायरवॉल के पास नहीं है, तो उस इंफॉर्मेशन को वाइल्ड फायर के पास फॉरवर्ड करता है ताकि वाइल्ड फायर उस पर एनालिसिस करे एंड then फिर उस पर एक्शन ले। थर्टीन नंबर question आपके लिए, which of the following component provide decryption, antivirus, anti spyware and vulnerability protection in Palo Alto firewall. इन चार ऑप्शन में से कौन सा वो आईडी है जो कि पालो अल्टो फायरवॉल में ये सारे फीचर्स प्रोवाइड करता है? And the right answer is option C, content I D. मतलब कंटेंट आईडी कंबाइन करता है थ्रेट प्रिवेंशन फीचर को, जैसे कि एंटीवायरस हो गया, एंटी स्पाईवेयर हो गया एंड वर्नरेबिलिटी प्रोटेक्शन हो गया। डायग्राम में भी आप देख सकते हैं, तो सारा कंबाइन करके एक कंटेंट आईडी पे जा रहा है, फिर ये अप्लाई होता है आगे। फोर्टीन नंबर question है, what is the function of security profile in Palo Alto firewall. Security profile का पालो अल्टो फायरवॉल में क्या रोल है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option C, to inspect traffic for threat and apply protections. यानी सिक्योरिटी प्रोफाइल के बारे में बताऊं तो हम एक प्रोफाइल क्रिएट करते हैं फायरवॉल पे जिसमें कि हमारा एंटीवायरस भी रहता है, यू आर एल फिल्टरिंग भी रहता है, आपका थ्रेट प्रिवेंशन के या I P S भी रहता है। तो ये सारा एक हम बंडल भी बना सकते हैं और अलग अलग भी यूज कर सकते हैं। अगर हम बंडल बनाते हैं तो वो कहलाता है हमारा सिक्योरिटी प्रोफाइल ग्रुप। अगर हम इंडिविजुअली ये सारे टर्म यूज करते हैं तो that's called security profile. अब सिक्योरिटी प्रोफाइल जब हम इंडिविजुअली यूज करते हैं तो हमें हर प्रोफाइल में जाके फिर वो पॉलिसी पे अप्लाई करना पड़ता है, लेकिन जब हम ग्रुप बनाते हैं तो यूनिवर्सल हो जाता है, उसमें ऑलरेडी हम अप्लाई कर चुके होते हैं चीजें और फिर वो हम रूल पे कॉल करते हैं। समझ में नहीं आया कोई बात नहीं, आप कमेंट कीजिएगा, मैं थोड़ा और डिटेल में आप लोगों को बता दूंगा। फिफ्टीन नंबर question है, what is H A, यानी एच ए का क्या रोल है पालो अल्टो फायरवॉल में, क्या स्टैंड करता है? तो राइट आंसर आप लोगों को पता है एच ए का, ऑप्शन है हाई अवेलेबिलिटी। एच ए के बारे में थोड़ा इन्फॉर्मेशन उन लोगों के लिए जिनको नहीं पता एच ए क्या है। तो एच ए का बेसिकली मतलब होता है कि हमारे पास दो फिजिकल फायरवॉल होती है जिनको हम आपस में कंबाइन करते हैं, जिसमें कि ट्रैफिक हमारा दोनों फायरवॉल से भी जाता है या एक टाइम पे एक फायरवॉल से जाता है और दूसरा स्टैंड बाय रहता है। तो ये डिप्लॉयमेंट पे डिपेंड करता है कि हमने एच ए किस मोड में डिप्लॉय किया हुआ है। इसका बेसिक मकसद जो होता है एच ए का वो ये रहता है कि कभी भी अगर कोई फायरवॉल डाउन चला गया तो दूसरा फायरवॉल सपोर्ट में रहे ट्रैफिक को आगे मूव करने के लिए, यानी जिससे कि प्रोडक्शन पे कोई इंपैक्ट ना हो। अगर आप सिंगल फायरवॉल यूज करेंगे, let's say कभी पावर केबल खराब हो गया, कभी फैन खराब हो गया फायरवॉल का, कभी ओ एस करप्ट हो गया, तो कोई भी इशू आने पर फायरवॉल डाउन हो जाएगी एंड प्रोडक्शन डाउन हो जाएगा। इन चीज़ों से बचने के लिए हम फायरवॉल को एच ए मोड में कॉन्फ़िगर करते हैं। नेक्स्ट question है आप लोगों के लिए जो कि है, which of the following port is used by management interface of a Palo Alto firewall by default. By default management interface कौन से पोर्ट नंबर पे काम करता है? तो राइट आंसर आप लोगों को पता है जिन्होंने पहली बार पालो अल्टो फायरवॉल को कहीं पे डिप्लॉय किया होगा। That answer is option A four four three. Seventy number question है आप लोगों के लिए, what is the purpose of Panorama in Palo Alto ecosystem. Panorama का पालो अल्टो इकोसिस्टम में क्या यूज है? आप में से मोस्टली को आंसर पता है, पर जिनको नहीं पता उनको बताना चाहूंगा। इसमें राइट आंसर है option C, centralise management of multiple firewall. यानी जहां पर आपके नेटवर्क या कंपनी एनवायरनमेंट में मल्टीपल फायरवॉल हैं, अब हर फायरवॉल पे इंडिविजुअली लॉग इन करना, उनको मैनेज करना थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है। तो इस केस में हम क्या करते हैं, हमारे पास एक पेनोरमा का सर्वर होता है जहां पर कि हम सारे फायरवॉल को कनेक्ट करते हैं एंड फिर हम जो भी चेंजेस हमें फायरवॉल पे करने होते हैं हम थ्रू वाया पेनोरमा करते हैं। जैसा आप डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पे चार फायरवॉल हैं जो कि एक सिक्योर चैनल के थ्रू पेनोरमा से कनेक्टेड है एस एस एल, एंड उसके बाद हम पेनोरमा को एक्सेस कर रहे हैं अपने वेब इंटरफेस से as a admin, and then वहाँ से हम इन चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं अपने फायरवॉल पे। एटीन नंबर question है दोस्तों आप लोगों के लिए, what is the role of decryption in Palo Alto firewall. Decryption का क्या रोल है भाई पालो अल्टो फायरवॉल में? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, जो कि है to decrypt S S L T L S traffic for threat inspection. Decryption का हम यूज इसलिए करते हैं पालो अल्टो फायरवॉल में ताकि अगर किसी क्लाइंट एंड सर्वर के बीच में इंक्रिप्टेड फॉर्म में ट्रैफिक आदान प्रदान हो रहा है, मतलब ट्रैफिक फ्लो हो रहा है, और हमें ये जानना है कि उस इंक्रिप्टेड ट्रैफिक के बीच में कहीं थ्रेट तो नहीं है, कोई मालवेयर तो नहीं है, तो हम क्या करते हैं उस ट्रैफिक को डिक्रिप्ट करते हैं। अब डिक्रिप्ट हम कैसे करते हैं? हाँ, डिक्रिप्ट करते हैं हम with the help of certificate. हम पालो अल्टो फायरवॉल में उस सर्टिफिकेट को इंस्टॉल करते हैं, ट्रैफिक को डिक्रिप्ट करते हैं, रीड करते हैं, एनालिसिस करते हैं। अगर कोई मालवेयर मिलता है तो ट्रैफिक को ब्लॉक करते हैं, अगर मालवेयर नहीं मिलता, कोई थ्रेट नहीं मिलता, तो ट्रैफिक को हम फिर अलाउ करते हैं। इसे कहते हैं डीप इंस्पेक्शन या एस एस एल इंस्पेक्शन भी बोला जाता है। डायग्राम को देखें पॉज करके, समझ में आ जाएंगी चीजें। नाइनटीन्थ नंबर question आप लोगों के लिए, in Palo Alto which tool is used for capturing and analysing traffic on the firewall itself. ये टूल की तब हमें ज़रूरत होती है जबकि हमें जी यू आई पे ट्रैफिक की इंफॉर्मेशन क्लियर नहीं मिल पाती या जितनी इंफॉर्मेशन हमें चाहिए वहाँ पे वो हमारे लिए अवेलेबल नहीं रहती, तो हम इस चीज़ को रन करते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पैकेट कैप्चर, यानी पी कैप हम रन करते हैं। पी कैप फाइल भी होती है जिसे हम वायरशार्क में रन करके डेटा को एनालिसिस भी करते हैं। यहाँ पे पी कैप का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जिसके लिए आपको मॉनिटर में जाना है पालो अल्टो फायरवॉल के डैशबोर्ड के, एंड उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड पे आपको पैकेट कैप्चर का ऑप्शन मिल जाएगा, जहां पे आप packet capture based on source, destination and port लगा सकते हैं। फाइनल question है दोस्तों आप लोगों के लिए। अभी तक का वीडियो आप लोगों को उम्मीद करता हूं अच्छा लगा हो। और लास्ट question आपके लिए, which of the following types of V P N does Palo Alto support for client to site connectivity. यानी पालो अल्टो फायरवॉल में वी पी एन का वो कौन सा फीचर है जिसे हम यूज करते हैं किसी यूजर को कंपनी नेटवर्क में कनेक्ट करने के लिए from remote location. Simple language में बोलें कि रिमोट वी पी एन का वो सॉल्यूशन का नेम क्या है पालो अल्टो में जिसे हम यूज करते हैं, तो राइट आंसर है ऑप्शन सी ग्लोबल प्रोटेक्ट, जिस या एस एस एल और I P सेक भी हम बोलते हैं। यानी नेम इसका ग्लोबल प्रोटेक्ट है, बट जो यूज टेक्नोलॉजी की जाती है वो एस एस एल या I P सेक है। डायग्राम देखें, समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो, और अगर पसंद आया हो तो आपका कमेंट मेरे लिए एक बूस्टर की तरह साबित होगा नेक्स्ट ट्वेंटी question पे वीडियो बनाने के लिए। और अगर आपका कोई कमेंट मुझे नहीं मिलता है तो मेरा मोरल डाउन होगा और मुझे लगेगा कि आपको ये वीडियो पसंद नहीं आई। और जैसा मैं पहले भी बता चुका हूँ कि अगर आपको इस वीडियो में जितने भी question मैंने पूछे इनकी पी डी एफ फाइल चाहिए तो at the rate Lohani underscore Shyam Instagram पे फॉलो करो, मैसेज करो और मैं उसके बाद आप लोगों को मेल करूंगा। और फिर मिलते हैं दोबारा, बाय।
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every